तो अभी हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर चार। प्रीवियस थ्री क्वेश्चंस में chapter one B L Theraja basic electronics solid state जो कि बीटेक के लिए, बीएससी के लिए, एमएससी के लिए रिकमेंडेड होती है, वो सॉल्व कर चुकी हूँ। ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है। uh, यहाँ पे एक लिटिल मिस्टेक है, this is chapter one, right, this is chapter one. तो इसको हम अभी सॉल्व करेंगे और इसको हम देखेंगे प्रॉपरली कि किस तरीके से आप इसको आगे कितने ही इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। ये आपके सामने एक सर्किट है, इसमें आपको एक बैटरी लगा के दी गई है सिक्स वोल्ट का। दो सिंबल जो आपको देख रहे हैं दैट मीन्स कि टू सेल्स के कॉम्बिनेशन से ये बैटरी बनी है सिक्स वोल्ट की। आपका करंट का फ्लो पॉजिटिव डायरेक्शन से नेगेटिव डायरेक्शन की तरफ, ये आपकी साइड पॉजिटिव साइड है, ये नेगेटिव साइड है। ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि हायर फ्लो से लोअर लेवल यानी लोअर लेवल वोल्टेज की तरफ को करंट का फ्लो होता है। हायर साइड कौन सी है? पॉजिटिव, लोअर साइड कौन सी है? नेगेटिव, तो उसकी तरफ को आपका फ्लो होगा। अब आप कहेंगे कि यहाँ तो कनेक्टेड है नहीं, जब ये दोनों सिरों पे कनेक्टेड नहीं है तो हम कैसे माने कि लोअर साइड आपका नेगेटिव की साइड को जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्राउंडिंग की हुई है, ठीक है, ये वाले पॉइंट पे ग्राउंडिंग है और ये वाले पॉइंट पे ग्राउंडिंग का मतलब है यहाँ पे भी आपकी जीरो वोल्ट है पोटेंशियल, यहाँ पे भी जीरो वोल्ट है, यानी कि ये सेम पोटेंशियल पे हैं। जब ये सेम पोटेंशियल पे हैं तो हम इनको कनेक्टेड मान लेते हैं। जब हम इनको कनेक्टेड मान लेंगे और ये आपका जीरो वोल्ट है तो जीरो वोल्ट भी तो in comparison to plus six volt आपका लोअर लेवल वोल्टेज पे है, तो करंट के फ्लो की डायरेक्शन क्या रहेगी? यही रहेगी, ठीक है। तो करंट के फ्लो का डायरेक्शन आपका चेंज नहीं होगा। सो बेसिक सा रूल आप ये समझ करके रखिए कि हायर लेवल वोल्टेज से लोअर लेवल वोल्टेज की तरफ आपका करंट फ्लो करता है। ठीक वैसे ही जैसे पहाड़ी के ऊपर से नीचे की तरफ को पानी फ्लो करता है, ज़्यादा ऊंचाई से ज़्यादा हाइट से कम हाइट की तरफ को फ्लो करता है, ठीक ऐसे ही वोल्टेज सॉरी करंट ज़्यादा वोल्टेज से कम वोल्टेज की तरफ को फ्लो करता है। अब जब करंट यहाँ से चल दिया तो बीच में इन्होंने जो है यहाँ पे एक रेसिस्टेंस लगाई हुई है जो कि आर रेसिस्टेंस है। अब बेसिकली ये सिर्फ रेसिस्टेंस नहीं है, यहाँ पे इन्होंने एक बल्ब लगाया हुआ है आप मान सकते हैं, और उस बल्ब में जो वायर यूज़ किया है उस वायर की रेसिस्टेंस आर है। अब वो जो बल्ब है उसकी पावर है आपकी सपोज नाइन वोट, ठीक है ना, जो इन्होंने दी हुई है, नॉट सपोज बट इन्होंने दी हुई है, नाइन वोट पावर है। अब उसको इन्होंने कैसे इंडिकेट किया है, ये जो छोटे छोटे आपके ये देख रहे हैं, ये पावर का एनर्जी का सिंबल है ये आपका, ये इन्होंने यहाँ से बता दिया रेसिस्टर के चारों तरफ ये लगा करके कि this is a bulb kind of thing, okay. बीच में रेसिस्टेंस को डिनोट कर दिया विच इज आर, ठीक है। तो वोल्ट जो पावर है वो नाइन वोल्ट है, नाइन वोल्ट का बल्ब लगा है जिसके अंदर जो जो भी कोई वायर लगा है उसकी रेसिस्टेंस आर है, ठीक है। अब जितनी ज़्यादा रेसिस्टेंस होगी उतना ज़्यादा ये जो है हीट प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि ये करंट को रोकेगा, अवरोध उत्पन्न होगा। जब हिंड्रेंस होगी तो हिंड्रेंस की वजह से क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपकी हीट जनरेट होगी इन टर्म्स ऑफ आप उसे कह सकते हैं कि लाइट की फॉर्म में वहाँ पे वो उसका जनरेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो करंट के फ्लो की डायरेक्शन पता चल गई, पावर पता चल गई, वोल्टेज पता चल गया, रेसिस्टेंस पता चल गया। अब इसमें आपको बताना है कि अननोन क्या बच गया। अननोन बच गया आपका रेसिस्टेंस आर, ठीक है। इन्होंने पूछा है कि ये जो बल्ब है इसमें जो वायर यूज़ किया है हमने, इसकी रेसिस्टेंस आर क्या होगी। तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं आ, किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। पावर आपको दे दिया गया है नाइन वोल्ट, ठीक है, आपको वोल्टेज दे दिया गया है सिक्स वोल्ट। कोई और कंपोनेंट इस सर्किट के अंदर नहीं है तो हमको कुछ और सोचने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। करंट आपको आई दिया गया है, करंट की भी वैल्यू आपको बताई नहीं गई है और आपसे ये आर पूछ लिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से जो चीज़ गिवन है मेन है आपकी power, power P is equals to आप जानते हैं इक्वल टू होता है वोल्टेज इनटू करंट, यानी वोल्टेज मल्टीप्लाइड बाय करंट, ठीक है। P is equals to V I, इसको आप सीधा सीधा लिख सकते हैं। P की वैल्यू कितनी है, नाइन वोल्ट, ठीक है, इज इक्वल्स टू वोल्टेज कितना है आपका सिक्स वोल्ट, करंट कितना है आपका नहीं मालूम, नहीं मालूम तो हम करंट को आई का आई लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से I is equals to आपका कितना हो जाएगा, nine volt divided by six volt, so that comes out to be three by two ampere, ठीक है। इसको बाइफर्केशन करेंगे आप, इसको यूनिट्स में सेपरेट कर करके, तो कट के आपके पास सिर्फ एम्पियर बचेगा। तो करंट की वैल्यू कितनी आ गई, करंट की वैल्यू आ गई आपकी थ्री बाय टू एम्पियर, ठीक है। तो इस तरीके से कभी लिखा नहीं जाता, जैसे मैंने अभी यहाँ पे लिखा इक्वल टू आई, आई को हमेशा आप लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे और जो उसको वैल्यू हमें कैलकुलेट करके मिली है उसे राइट हैंड साइड पे लिखेंगे, लेकिन स्पेस की कमी की वजह से मैंने आपके सामने लिख दिया है। अभी हमें बतानी है रेसिस्टेंस, तो अब हम आ जाएंगे ओम्स लॉ पे, ठीक है। तो ये ओम्स लॉ के हिसाब से आपका क्या होता है, ओम्स लॉ का फॉर्मूला क्या होता है, V is equals to R multiplied by I, ठीक है। तो आर का जो वैल्यू है वो हमको पता करना है, हमको मालूम नहीं है। तो आर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V divided by I. V आपका क्या हो गया, यानी कि वोल्टेज आपकी कितनी हो गई है यहाँ पे जो गिवन है आपकी ऑलरेडी, दैट इज सिक्स वोल्ट, ठीक है। करंट आपका कितना है, three divided by two, two आपका ऊपर चला जाएगा मल्टीप्लाइड बाय टू, ठीक है, थ्री बाय टू एम्पियर। तो ये कितना आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, राइट, एंड टू टू जा फोर, तो ये आपका हो जाएगा फोर वोल्ट, ठीक है ना। ये आपका इस तरीके से यहाँ पे वोल्टेज जो, सॉरी वोल्ट नहीं, फोर ओम, ठीक है। सो दिस विल बी, क्योंकि this is volt by ampere आ गया आपका, तो this will be four ohm. तो रेसिस्टेंस आपकी कितनी आ जाएगी, फोर ओम, ठीक है। So the answer is going to be your four ohm, right. So this is the fourth question. So in the next video we'll be seeing the fifth question. Thanks.